सस्ते Current and Savings Accounts और ज्यादा Interest Rates की वज़ा से लोग अब Private Sector Banks में Deposit कर रहे हैं इसकी वज़ा से Public Sector Banks के Deposit में कमी आ रही है देश के Private Sector Banks की Deposit Growth बढ़ती जा रही है जबकि Public Sector Banks की Deposit Growth में कमी आ रही है हाल ही में जारी आरबे के आफलों के अनुसार वितवज 2018 की तीसरी तिमाही में होने वाले कुल बैंक Deposit में से 74.1 फीजदी Public Sector Banks के पास थे और 25.9 फीजदी Deposit Private Banks के पास पर वितवज 2019 की तीसरी तिमाही तक Public Sector Banks के Deposit गिर कर 71.5 फीजदी पर रहे गए जबकि Private Banks के Deposit 25.9 फीजदी से बढ़कर 28.5 फीजदी पर पहुँच गए जिसका मतलब साफ है कि लोग Public Sector Banks से जदा Private Banks में पैसा रखना पसंद कर रहे हैं वीते एक साल में Public Sector Banks के Current Account Deposit का शेर करीब 4 फीजदी कम हो गया सेविंग अकाउंट्स में ये गिरावट करीब 1 फीजदी की रही साथ ही Term Deposit में करीब 3 फीजदी की कमी देखी गई Corporates और कमपनिया अपने अकाउंट्स के जरिये होने वाले Cash Operations को Private Banks में शिफ्ट कर रही है Private Banks कम कीमत पर Current और सेविंग अकाउंट्स खोल रही है और ज्यादा Interst Rates दे रही है जिससे Private Banks का Customer Base भड़ता जा रहा है उजर अलीजाफरी, GoNews